बड़ी खबर आई हमास की सुरंगू से जुड़ी इस्रेल की सेना ने दावा किया कि उसने हमास की सबसे बड़ी सुरंग का पता लगा लिया है इसके साथी इस्रेली सेना ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उस सुरंग के अंदर चलती हुई कार नजर आई दावा है कि उस कार में हमास के कमांडर याया सिंबार का भाई मुहमत सिंबार सवाग था यानि वो सुरंग आकार में इतनी बड़ी है कि उसमें कार तक चलाई जा सकती है इस्रेली सेना के मताबिक उसने जिस सुरंग का पता लगाया वो उत्री गाजा और इस्रेल के बीच मौजूद एरेज क्रोसिंग के नस्दीक है और उस सुरंग की लंबाई करीब 4 किलोमीटर बताई जा रही है दावा है कि इतनी बड़ी सुरंग अब तक इस्रेल की सेना को घाजा में नहीं मिली थी जबकि नेतनियाहू की सेना पिछले 2 माईनों से वहां बहुत बड़ा स्टेन million operation चला रही है और इसी दवरान इस्रेली सेना को इतनी बड़ी सुरंग मिली जिसमें कार चल सकती है उनमें सुरंगूं का आकार काफी छोटा दिखा था अब तक नजर आई सुरंगूं में घुसने के लिए मशक्कत करनी पड़ती थी लेकिन इस्रेल ने जिस सुरंग का पता लगाने का दावा किया वो आकार में उनके कई गुणा बड़ी है इसमें कार आसानी से चलती दिखी दावा है कि इस सुरंग इस्रेल और उत्तरी गाजा के बीच मौझूद इरेज क्रोसिंग से महस 400 मीटर दूर है और इसकी लंबाई 4 किलो मीटर है यानि एक बार उस सुरंग में कोई अपनी गाड़ी के साथ दाखिल हुआ तो कहां जाकर निकलेगा इसका पता लगाना बे इस्तिमाल कर हमास के लडाकू ने 7 अक्टूबर को सबसे बड़ा हमला किया था इस्रेली सेना के मताबिक 4 किलो मीटर लंबी इस सुरंग का इस्तिमाल हमास के लडाके आने जाने और हत्यारों की सप्लाई के लिए करते थे और इसे बनवाने में लाखू डॉलर खर्च किये गए थे दावा है कि इतनी बड़ी रकम इसलिए खर्च की गई थी क्योंकि सुरंग में गाड़ियों के घुसने तक गड़ा खोद कर उसमें कंक्रीट की दिवार बनानी थी और इस सुरंग को बनवाने वाला मोहमद सिनवार था जिसके ठिकानू पर पिछले महीने इसरेल की सेना ने बहुत बड़ी कारवाई की थी हमास के कमांडर याया सिनवार की साथ साथ इसरेल की सेना को इसके भाई मोहमद सिनवार की भी तलाश है माना जाता है कि उत्री गाजा में जारी ओपरेशन से डर कर वो दक्षणी गाजा में कहीं छिपा हो सकता है इसलिए इसरेल की सेना इन दिनों दक्षणी गाजा में ताबड तोड हमले कर रही है लेकिन दक्षणी गाजा में सैन आपरेशन के साथ साथ उत्तरी गाजा में हमास की सुरंगू को तबाह करने का सिलसला भी जारी है इस्रेल पहले ही साफ कर चुका है कि गाजा पटी में उसका सैन आपरेशन लंबा चलेगा क्योंकि इस्रेल का मानना है कि जब तक हमास की सभी सुरंगू का पता नहीं चल जाता और जब तक उन्हें तबाव नहीं कर दिया जाता तब तक वो शांत नहीं बैठेगा यानि घाजा पट्टी में इस्रेल का अभियान जारी रहेगा जबकि अमारिका समीत उसके कई मददगार देश भी इन दिनों इस्रेल पर जंग खत्म करने का दबाव बना रही है लेकिन इस्रेल की प्रधान मंत्री बेन्यामीन नेतन यहू ने अपना फैसला नहीं बतला माना जा रहा है कि उत्तरी घाजा में सबसे बड़ी सुरंग का पता लगाने के बाद उसे दुनिया को दिखा कर इस्रेल ने ये साबित करने की कोशिश की कि हमास के इरादे कितने खतरनाक हैं क्योंकि अब तक की सबसे बड़ी सुरंग जहां मिली वहां से इरेज क्रॉसिंग बेहद नस्दीक है। इस क्रॉसिंग के पास ही इसरेल के सेन अड़े हैं। इसरेल का आरोप है कि उन्ही सुरंगों में हमास के बड़े बड़े कमांडर छिपे हैं। हमास की सुरंगों में भरा जा रहा है। क्योंकि पानी भरने से या तो वो लड़ाके सुरंगों के अंदर ही ढूप कर मर जाएंगे या फिर वो जैसे ही बाहर निकलेंगे। इसरेली सेना उन्हें पकड़ लेगी। हलाकि इस काम में लंबा वक्त लगने की संभावना है क्योंकि माना जाता है कि गाजा में हमास की सुरंगों का जाल करीब 500 किलोमीटर लंबा है। इसरेल को ऐसी कई सुरंगें अस्पतालों और स्कूलों के नीचे से भी मिली हैं। इसी वज़ा से उत्री गाजा के सैक्डों अस्पताल और स्कूल भी इसरेल के भीशन हमलों में तबाह हो चुके हैं। और अपने आरुपों को पुखता करने के लिए इसरेल की सेना ने एक और वीडियो जारी किया। दावा है कि ये वीडियो उत्री गाजा के जबालिया का है। वहाँ इसरेल की सेना ने सबसे बड़े शरनाथी सिविर पर हमला भी किया था। और दावा है कि उसी जबालिया में हमास के लिलाकों ने बच्चों का इस्तमाल अपने खतरनाक प्लान के लिए किया था। इसरेल ने जो वीडियो जारी किया उसमें उसकी सेना इलाके में चापे मारी करती नजर आई। इसी दोरान एक इमारत में बच्चों का एक कमरा नजर आया। उस कमरे में बच्चों से जुड़ी चीजें रखी हुई थी। लेकिन जब इस्रेली सेना ने उसकी तलाशी ली तो उसी कमरे में एक सुरंग मिली। दावा है कि इस सुरंग का इस्तिमाल हमास के लडाके करते थे। यानि दुनिया को धोका देने के लिए हमास के लडाकों ने स्कूलू और अस्पितालों की आड में सुरंगे बनाई थी ताकि वो आसानी से छिप सके। गाजा में इस्रेल की सेना इस तरह की कई सुरंगों का पता लगा चुकी है। और ये कारवाई इस्रेल की मुख्य पैदल सेना इकायू में एक नाहल ब्रिगेट के सेनिकों के जिम्में है। इसे यूनिट के सैने के इन दिनू हमास की सुरंगों को बर्बाद करने में जुटे हैं और दावा है कि हमास ने जान बूच कर अपनी कई सुरंगों को इस्रेल की सीमा के नस्दीक बनाया था ताकि उसके लड़ाकों के लिए बॉर्डर तक छिप कर पहुँचना आसान हो सके और जिस लंबी सुरंग का दावा इस्रेल की सेना कर रही है वो भी उसकी सीमा के नस्दीक ही मिली है 7 अक्टूबर से पहले तक इरेज क्रॉसिंग से गाजा के कई लोग इस्रेल में दाखिल होते थे उनमें बड़ी संक्या मजदूरूं की होती थी तो साथ ही इलाज करवाने वाले मरीजूं की भी लेकिन उसी सीमा से महस कुछ दूरी पर हमास की इतनी लंबी सुरंग के मिलने से इस्रेल की सेना भी हैरान है क्योंकि उसे खबर नहीं थी कि उसके सैन अड़े के नस्दीक हमास इतनी बड़ी साजिश रच रहा है अरोफे की 7 अक्टुबर के दिन उसी सुरंग से बाहर निकलकर हमास के लड़ाकों ने एरेज क्रोसिंग के नजदीक भी इसरेल के इलाकों में तबाही मचाई थी उनके हमले में तीन इसरेली सेनिकों की मौत हो गई थी और उस वक्त हमास के लड़ाकों ने वहां से कुछ लोगों को बंधग भी बना लिया था उसी हमले के बाद से इसरेल ने हमास के खलाफ सबसे बड़ी जंग छेड़ रखी है फिलिस्तीन का दावा है कि पिछले दो महीनों में घजा में 18,000 से जादा लोग मारे जा चुके हैं और उनमें जादातर महिलाएं और बच्चे हैं और इसी वज़े से इसरेल का सबसे बड़ा दोस्त अमारिका भी इन दिनों उससे नाराज है यही नहीं खबर है कि अमारिकी रख्षा मंत्री लॉइड आस्टिन एक बार फिर इसरेल के दोरे पर जाने वाले हैं और कतर की टीवी चानल अल्जजीरा के मताबिक अमारिका एक बार फिर इसरेल पर सीज फायर का दबाव बना सकता है पिछले हफते ही अमारिका की राष्ट्री सुरक्षा सलाकार जेक सलिवन ने इसरेल की यात्रा भी की थी माना जाता है कि उस दोरान उन्होंने नेतनियाहू को बाइडन का साफ संदेश सुना दिया था और अब अमारिकी रक्षा मंत्री लॉइड आस्टिन भी उसी मुद्दे पर इसरेल के प्रधान मंत्री से मुलाकात करने वाले हैं अमारिका पहले ही दो टू कह चुका है कि अगर इसरेल ने गाजा में हमले नहीं रोके तो वो अपने मददगारू से भी समर्थन को सकता है माना जा रहा है अमारिका अपनी साख बचाने के लिए इसरेल पर दबाव बना रहा है क्योंकि गाजा में कतले आम के लिए इसरेल के साथ साथ उसका नाम भी घसीटा जा रहा है ऐसे में पूरी दुनिया में अमारिका की भी किरकिरी हो रही है इसी वज़े से अमारिका ये दिखाने में जुटा है कि वो गाजा की जंग को खत्म कराने के लिए एडी चोटी का जोर लगा रहा है